Hello dear all, this is Nisha Bhardwaj Mudgal. ACR Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग Human Blood मतलब मानव रक्त से संबंधित कुछ जरूरी चीजें, कुछ बहुत जरूरी चीजें सीखेंगे जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट रहेंगी। तो बिना समय बर्बाद किए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जो कि है Human Blood, मानव रक्त। Blood is a fluid connective tissue. हम इसको कनेक्टिव टिश्यू इसलिए भी बोल सकते हैं क्योंकि हमारे बाकी के शरीर के ऑर्गन्स में एक कनेक्टिविटी बनाने का काम Blood करता है, जैसे कि न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता है, ऑक्सीजन की सप्लाई करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लंग्स तक पहुंचाता है, जहां से लंग्स उसको एक्सहेल कर देती हैं। एक एवरेज एडल्ट में पाँच से छः लीटर के करीब खून पाया जाता है और हमारी बॉडी का जो वेट होता है उसका लगभग आठ प्रतिशत Blood हम लोगों में होता है। और अगर पीएच वैल्यू की बात करें तो Blood स्लाइटली बेसिक होता है, सेवन पॉइंट फोर के लगभग इसका पीएच वैल्यू आप मान सकते हो। और जैसे Blood आप देखते हो लिक्विड, हम हम लोगों को ऐसे महसूस होता है कि blood is a liquid thing, तो जो लिक्विड पोर्शन है Blood में वो प्लाज्मा है। वो प्लाज्मा किस किस चीज़ों का बना होता है? पानी का, प्रोटीन का, जो बॉडी में सोल्ट्स होते हैं उसका। अगर आप Blood को छानते हो छलनी से तो एक जो जो ऊपर सॉलिड सा पोर्शन रह जाता है या फंसा हुआ रह जाता है वो ब्लड सेल्स होती हैं बेसिकली। तो ब्लड सेल्स के बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ते हैं। रेड ब्लड सेल्स सबसे पहले, जिसको आर्थ्रोसाइट्स भी बोलते हैं, बायोलॉजिकल नेम आरबीसी बोल देते हैं शॉर्ट में, रेड ब्लड सेल्स। इनमें रेड ब्लड सेल्स का रेड कलर हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। हीमोग्लोबिन क्या होता है? एक प्रोटीन होता है, आयरन से भरपूर प्रोटीन। इसकी वजह से ही हमारे खून का रंग लाल होता है, ये बात आपको याद रखनी है। और सबसे मेन जरूरी बात रेड बीसी से, आरबीसी से रिलेटेड कि इनका मेन फंक्शन होता है आरबीसी का, ये ऑक्सीजन को लंग्स से हमारे बाकी के टिश्यूज तक सप्लाई करती हैं और उन टिश्यूज से डी जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको वापस लंग्स तक लेके जाती हैं। तो this is the main function of RBC. Second, white blood cells, leucocytes भी इनको बोलते हैं। ये कलरलेस होती हैं क्योंकि इनमें हीमोग्लोबिन नहीं होता है। डब्ल्यूबीसी का मेन काम होता है कि ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं, फाइट करती है इन्फेक्शन से, तो मेनली डिफेंस मैकेनिज्म इनका मेन काम होता है। और फिर है प्लेटलेट्स, थ्रोम्बोसाइट्स जिनको बोलते हैं। प्लेटलेट्स का काम होता है अगर जैसे हमें चोट लग जाए, कोई घाव हो जाए, कोई कट लग जाए, तो उस पे जो खून बहता है उसको रोकने का काम करता है, ब्लीडिंग को स्टॉप करता है। वो कैसे करता है? एक क्लोट फॉर्मेशन होती है वहां पे। बेसिकली अगर थोड़ा सा डीप में हम बात करें तो जो प्लेटलेट्स होते हैं वो बाकी ब्लड सेल्स से साइज में छोटे होते हैं, तो जहाँ पे कट लगा खून बह रहा होता है वहां पे वो इकट्ठे होके और एक लंप की फॉर्मेशन करते हैं जिसको हम क्लोट बोलते हैं। और उसको उस एरिया को जहाँ पे कट लगा होता है उसके ऊपर क्लोट फॉर्मेशन करके ब्लीडिंग को स्टॉप करते हैं। तो प्लेटलेट्स का मेन काम क्या है? ब्लड फॉर्मेशन और ब्लीडिंग को रोकना। तो काफी इंपॉर्टेंट काम है ये इनका।
और Blood की फॉर्मेशन की अगर बात करें तो Blood प्रोडक्शन बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। Blood कहाँ पे बनता है, बेसिकली ब्लड सेल्स कहाँ पे बनती हैं, जो हमारी बोन्स होती हैं उसके सेंटर में जो सॉफ्ट सा स्पंजी सा एक चीज होती है जिसको हम बोन मैरो बोलते हैं, उसमें Blood की सेल्स की फॉर्मेशन होती है बोन मैरो में। ठीक है जी। आरबीसी हमें जैसे हम बोलते हैं, डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि लोगों को Blood डोनेट करते रहना चाहिए टाइम टू टाइम। अगर हम Blood डोनेट नहीं भी करते हैं तो भी हमारी जो ब्लड सेल्स हैं उनकी एक पर्टिकुलर एज है वो उतने टाइम के बाद मर जाएंगी। ब्लड सेल्स कॉन्स्टेंटली मरती रहती हैं, कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंटली न्यू सेल्स बनती रहती हैं बोन मैरो में। तो सबकी अपनी अपनी लाइफ साइकिल है। जैसे आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स, वो 120 डेज तक जिंदा रहती हैं। कुछ डब्ल्यूबीसी ऐसी हैं जो एक दिन जिनकी लाइफ साइकिल है, कुछ ऐसी हैं जो एक दिन से ज़्यादा जिंदा रहती हैं, और प्लेटलेट्स लगभग छः दिन तक जिंदा रहते हैं। तो अगर हम time to time blood donate करते हैं तो हेल्दी सेल्स प्रोड्यूस होती हैं। तो Blood डोनेट करना कोई आ, मतलब बुराई नहीं है, उसमें आपके शरीर को कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि कोई ना कोई फ़ायदा ही होता है। अगर Blood के कंपोजिशन की बात करें तो 55% लगभग प्लाज्मा, जो कि लिक्विड पार्ट Blood का मैंने आपको बताया है, और 4% में आपकी वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट सब कवर हो जाता है, और 41% के करीब रेड ब्लड सेल्स होती हैं। ठीक है बच्चों, फंक्शंस की बात करें Blood की तो Blood ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है सेल्स को, और वेस्ट जो है उसको किडनी और लीवर तक वेस्ट मटेरियल को पहुंचाता है। बॉडी की, हमारी बॉडी की प्रोटेक्शन करता है पैथोजन से, जैसे बैक्टीरिया है, फंगस है, उनसे प्रोटेक्शन करता है। अगर किसी साइड पे इंजरी हो जाए, चोट लग जाए तो Blood क्लोटिंग का काम करता है। होम्योस्टेसिस होता है कि हमारी बॉडी के इंटरनल टेम्परेचर को Blood मेंटेन रखता है, ठीक है, और हॉर्मोन्स और न्यूट्रिएंट्स को सारे बॉडी में पहुंचाता है। Blood से रिलेटेड काफ़ी कुछ और भी चीज़ें हैं जो हम लोग पढ़ सकते हैं, जैसे कि ब्लड ग्रुप्स है, चार टाइप के ब्लड ग्रुप होते हैं, आर एच फैक्टर होता है, R H positive, R H negative, और Blood से रिलेटेड काफ़ी डिसऑर्डर्स भी होते हैं। पर एक वीडियो में अगर सब कुछ करेंगे तो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। अगर एक छोटा सा रिकैप हम लोग लें Blood से रिलेटेड तो Blood मेनली कनेक्टिव टिश्यू है, पाँच से छः लीटर Blood होता है, आठ प्रतिशत हमारी बॉडी वेट का होता है। पीएच वैल्यू इसकी 7.4 है। जो लिक्विड वाला पार्ट है उसको हम प्लाज्मा बोलते हैं। जो सॉलिड पोर्शन है Blood में वो ब्लड सेल्स होती हैं जो कि बोन मैरो में बनती हैं, और Blood ऑक्सीजन की सप्लाई करता है, न्यूट्रिएंट्स की, हार्मोन्स की, और ट्रांसपोर्ट करता है वेस्ट मटेरियल को किडनी और लीवर तक लेके जाता है, बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर बना के रखता है। सर्कुलेशन मेनली जो सर्कुलेटरी सिस्टम जब हम लोग पढ़ेंगे इससे ह्यूमन हार्ट से रिलेटेड, तब मैं आपको डिटेल में और भी काफ़ी कुछ बताऊंगी। अभी Blood से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं आई हैव कवर्ड, और जो दो चीज़ें बच, बचती हैं, एक तो Blood से रिलेटेड डिसऑर्डर और एक Blood ग्रुप्स, वो हम मैं एक अलग सेपरेट video बनाऊंगी। और Blood से रिलेटेड आज तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हैं किसी भी एग्जाम में कवर हुए हैं या पॉसिबिलिटी है कि वो क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसके लिए एक और सेपरेट video हम लोग बनाएंगे। Thank you guys.